पश्चिम मध्य रेलवे के द्वारा रीवा रेलवे स्टेशन को बड़ी सौगात दी गई है दरसल रेल मंडल के द्वारा विंध वासियों की वर्सों पुरानी मांग रीवा से मुंबाई के लिए नई ट्रेन चलाने पर मुहर लगा दी गई है रेल मंडल की ओर से जारी नोटिफिकेशन के अनुसार अब रीवा जिला भी देश की आर्थिक राजधानी मुंबाई से रेल यात्रा के द्वारा सीधा कनेक्ट हो जाएगा जिसके लिए एक नई सापताहिक समर स्पेसल ट्रेन चलाने की घोशना की गई है यह ट्रेन रीवा रेलवे इस्टेशन से हर गुरुवार शाम चार बज़े से चल कर अगले दिन शुक्रुवार दो पहर बारा बचकर बीस मिनट पर मुंबाई के छत्रपती शिवाजी टर्मिनल पहुँचेगी वही मुंबाई की ओर से यह शुक्रुवार को दो पहर देड़ बज़े से चल कर शनिवार रात आठ बचकर पचपन मिनट पर रीवा पहुचेगी यह ट्रेंड शुरू होने के बाद रीवा संभाग के रीवा सीधी सतना सिंगरॉली के लोगों को मुंबाई आने जाने के लिए सीधे ट्रेंड उपलब्ध हो जाएगी बता दें कि मुंबाई के लिए रीवा से ट्रेंड की डिमांड लंबे समय से की जा रही थी बता जा रहा है कि यह सापताहिक ट्रेन रीवा से कटनी जवलपूर इटारसी हर्दा खंडवा होकर मुंबई जाएगी आपको बता दीं कि रीवा रेलवे स्टेशन में तेजी से रेल सुविधाओं का विस्तार किया जा रहा है भविश्यों में पांच प्लैटफॉर्म बनाने की योजना है जिन पर काम चल रहा है जबकि वाशिंग पेंट की समस्या को दूर करने के लिए दो नई वाशिंग पिट का निर्मार भी युद्धिस्तर पर किया जा रहा है जिन में से एक वाशिंग पिट अगले महीने तक शुरू होने की सम्भावना है माना जाता है कि किसी भी प्राइमरी स्टेशन के लिए वाशिंग पिट का होना अतियावशक है जिससे ट्रेन के रख रखाओ और साफ सफाई में सहायता मिलती है दो नई वाशिंग पिट बन जाने से अब भविश में रीवा रेलवे स्टेशन से नई ट्रेनों की शुरूआत के अवसर भी बढ़ जाएंगे